हलो बच्चो और वेलकम टू स्टडी विद यूनिक मैं सुपो सर स्वागत करता हूँ आपका आप जीए पहरे चानल स्टडी विद यूनिक पर और आज इस लेक्चर में हम मैंट्स टू 11 स्टेंडर्ड महारश्टर बूट का चैप्टर वन जो की कॉंप्लेक्स नमबर है ठी क्योंकि प्रोपर्टी वगरा बहुत आती है कॉंप्लेक्स नमबर में तो इसकारण से आपको यह पूरा टॉपिक ही नाया आपके लिए इसमें का कुछ भी आपने इसके पहले देखानी है ठीक है ना आयोटा देखा है ना अंडरूट माइनस देखा है ठीक है तो यह अंडरूट माइनस 36 माइनस अंडरूट माइनस टूदबा माइनस 625 ठीक है अब देखो अब सिंबल एजी लिखना कैसे सुनना यह बात देखो जाची यह तो रहा इदर कर लेका यह इदर लिखता देखो इस इक गोल डूट अब यह रूट 16 ने इसको कैसे लिखेंगे रूट 16 इंटू अंडरूट माइनस गोल लिख सकते है बिलकुल क्योंकि अंडरूट 16 को 16 इंटू माइनस 16 को ऐसे तो हमने सिखा यह अंडरूट A इंटू B को कह ले सकते अंडरूट A इंटू अंडरूट B इन law of indices सिखा है हम नहीं बिलकुल नहीं सिखा तो अभी देखो तो law of indices, इसे note कर लो, law of indices रही है, note कर लो, ठीक है, चलिए, तो देखे, यहादक हो कि अब plus 3 into under root minus 125, तो इसको कैसे लिखूंगा मैं, 3 under root 25 into under root minus 1, ठीक है, plus under root 36 into under root minus 1, ओके, ठीक है, अब यहाद पे minus, यह देखो, minus, यहाँ minus है, under root 625 into under root minus 1, अब आधा काम तो यह होगे, देखो, under root 16 का जया होता है, 4 आए, plus 3 into 5, root 25 का 5, 3, 5 is the 15, 15 आए, यहाँ क्या होगे है, 15 है, ठीक है, plus, root 36 का 6, और इसका आए, ठीक है, अभी आगे, minus under root 625 into under root minus 1, तो यह होगया, 25 आए, ठीक है, चलिए, तो यह 4 आए, और यह 6 है, 10 आए, 10 प्लस 5, 15 आए, कितना होगया, 15 आए, minus 25 आए, तो यह आगया, minus 10 आए, final answer आपका, कि आए, final answer minus 10 है, clear होगे बात, कोई दिखकर्थ, कोई बादेशान, देखो, बहुत ही आसान है, under root minus 1 को बाजू में किया, साइड में लेके, बाकी को solve किया, जो आया हो लिग दिया, ठीक है, प्राइडी साफरक्शन, ठीक है, तो अब सेकंड कोशन देखो, 4, under root of minus 4, plus 5, under root of minus 9, minus 3, under root of minus 16, ठीक है, अब यहां देखो, जैसे under root minus 16 दिखे, समझ आना कि इसका मेनिंगे 4 आए, ठीक है, क्योंकि रूट का minus 1 तो आ नहीं हाला, under root, क्योंकि हमें पता है, under root of minus 1 is equal to i, यह हमने इसले लेक्शे में अच्छे से पढ़ाए, ठीक है, तो अब ऐसे आपको बाकी के सब समझ देखे, ठीक है, अब मैं डारेक्ट करोंगे, ठीक है, यहां पर प्लस, 9 का 3, और यहां under root minus 1 का i, minus 3 इंटू, यह 16 का 4, और यह under root minus 1 का i, ठीक है, अब यह समझ लो, इस सब का same record होने वाला है, ठीक है, अब 8 आए, प्लस 15 आए, minus 12 आए, ठीक है, तो यह 3 आए और यह 8, तो 11 आए, ठीक है, चलिए, तो हो गया मैटर क्लोज यहां पर, ठीक है, clear, ठीक है, देख रहा है ना आपको clear, ठीक है, चलिए, अब अगला, आसाली से हो जाएंगे question solve, tension नी लेना, ठीक है, अब यह देखो क्या बुला है, write the conjugates of the complex number, मैंने आपको पहले कोई दिया आता बेटा, के complex number में conjugate लिखना, तो हमेशा scientist का बतलना, of the imaginary part, बिल्कुल बेटा, सही के सकी आपको, सब सही सब्जा आपको, ठीक है, जैसे क्या देखो, 3 plus i है, इसको लिखेंगे, 3 minus i हो गया conjugate, ठीक है, ऐसे लिख conjugate, अब यह देखो, conjugate को लिखने का एक तरीका होता है, j is equal to 3 plus आए, तो conjugate यह है, जैट पर बार देना, तो 3 minus आए, बस ऐसे, यह आपका अंसा, clear कि इसको conjugate, अब आगे यह देखो, 3 minus, अब इन्होंने क्या यह लिख दिया यह क्या पता, अब यह 3 minus है, मतलब कोई printing mistake होगी, त अब यह 3 है, तो इसका conjugate भी 3 है, क्योंकि इसके पास कोई भी imaginary part नहीं है, जिसका मैं sign पर लो, ठीक है, minus 3 मत कर देना, 3 होता है, ठीक है, अब यह 3rd आला, under root 5 minus under root 7 है, तो z is equal to minus root 5 minus 7 है, तो क्या हो गया, minus under root 5, तो यह minus, यहा है न, ठीक है, तो यहा minus का plus under root 7 है, यहाने के conjugate, ठीक है, clear, ठीक है, अब अगला, minus under root, minus 5, तो यह हो गया आपका, इसका conjugate यही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ कोई complex number actually है नहीं, ऐसा सोचना मत रहे है, देखो, minus, यह root 5 है कैसे लिख सकते है, under root 5 है, क्योंकि यह minus 1 बैठा हुआ है, ठीक है, तो इसका जो conjugate आएगा वो क्या आएगा, वो आएगा, यह positive बन जाएगा, तो under root 5 आए, positive में, ठीक है, बहुत से बच्चे आप बूल जाएगे, कि नहीं सर यह तो आई, नहीं बैठा, रूट में माइनस यहाँ नहीं था, जहां गया हो अभी, एक लिया था न यह, इसमें नहीं था कुछ, उसमें था यह, ध्यान देना है, under root में माइनस था, आया है, आया आगे हमाँ, ठीक है, चलिए, अब अगला, एक कुर्श्चन, अब इसका तो direct आप बोल सकते हो, बताओ, चलो, यह अगर जेड है, तो इसका जेड बार, यानि के conjugate, माइनस 5 आए, ठीक है, अब अगला, ऐसे धिरे- प्रण फड़ा मट कर रहा, ठीक है, अंडरूट 5 माइनस है, तो यह जेड आगे, अपका अंडरूट 5 माइनस है, इसका मीनिंग आपका conjugate क्या आगे है, अंडरूट 5 प्लस है, ठीक है, समझ रहो, अब यहाँ देखो, अंडरूट 5 प्लस अंडरूट 3, तो यह अगर जेड ह अंडरूट 5 प्लस अंडरूट 3 है, तो इसका चुपट माइनस है, समझ रहो, कक्या है, तो इसका कॉंजूग्र्ट कॉंजहित, इसका कोंजूगेट कॉंज समझ रहो, अंपका समझ रहो, चूंद देखो, इसका कॉंजूच क Laboratory कॉंगे Ta mics यहाई अंगे है, है, अब आगे , अब इसे करते हैं ठीक है कम्पेर करना अब यह कुशन वह कर पाएगा जिसने इमेजनली पार्ट क्या होता है और रियल पार्ट क्या होता है यह पूरा अच्छे समझ लिया पिछले लेक्षर में ठीक है अब मैंने हो सके उतने एक्जमबल दिये थे उसमें बहुत यह रहे ठीक है अब नहीं समझें तो भी यह तो यह जती आइना पाट होता है और रियल पार्ट होता है अब यह ज्युख है और रियल पाट है ये है, ठीक है? देखो, मैं दोनों में साइन अलग दे रहा हूँ, एक जैसा दिखना से आप बिल्कुल इसा है, छोड़ो, मैं सिंपल, एक लाइन, दो लाइन है, एक लाइन, दो लाइन, समझें, आप समझ रहा है, ठीक है, अब देखो, ये रियल पाट इ जो यह यहां 3 डालेंगे तो A के वैलव यहां 3 डालेंगे, तो यहां देखो, यहां A के वैलव 3 डालेंगे तो B आलेंगे, अब compare किया कैसे से? देखो, बच्छा, complex numbers comparable होते हैं, अगर वो equal है, तो ठीक है? Real part is comparable to real part and imaginary part is comparable to imaginary part. अब सबसे बड़ा एक मैं तोड़ने आपका मीत, बहुत से बच्छा एगर देखो, 2 A i is equal to 6 i लिख लेदे, भाई मेरे i है, इसलिए तो यह कौनसा part है? इमाइनरी part है, तो i को ले रहा है मैं जुको, ऐसे भी आए कटने वाला है, तो i नहीं लेना है आपको, direct करना है, ठीक है? यहाई टूट करो, ठीक है, put A is equal to 3 in equation, तो A plus 2B is equal to 4, तो 3 plus 2B is equal to 4, तो यह उदर गया, तो B is equal to 4 minus 3, 1, यह 3 उदर जाके minus, 4 minus 3, 1 और यह 2, तो B is equal to 1 by 2, बस होगे answer, यह और B के वालो आगे, यह तो करना है, ठीक है, समझे, बस compare करने की देख, ठीक है, ठीक है, अब यह देखो, ठीक है, कैसा है, A minus B plus A plus B, I is equal to A plus 5, अब यह भी मुश्किल नहीं, ठीक है, देखो, यह real part compared to A, मतलब A minus B is equal to A, और A plus B is equal to 5, तो यहाँ देखो, A plus B is equal to 5, बहुत आसा है, देखो, डोनों साइड, A, A भाईया, कैंसल हो गया, ठीक है, सिंपल बात है, यह plus उदा जाके minus A हो गया, ठीक है, मतलब minus B is equal to 0, यहने B आपका 0 आगे, ठीक है, डायरेक्टी नहीं समझा, देखो, A minus B, यहाँ देखो, A minus B is equal to A, ठीक है, यह A minus A और यह minus B उदा जाके plus B, ठीक है, जिस कारण से B is equal to A minus A, 0, तो B के आगे आपका, 0, ठीक है, अब देखो, A plus B is equal to 5 आगे, ठीक है, अब B की value 0, तो A plus 0 is equal to 5, therefore A is equal to 5, यह हो गया आपका final, B और A, बस इतना आपसान, बहुत दी हल्वा questions है, ठीक है, ध्यान से पढ़ना है, बस, अगला, A plus B, 2 plus I is equal to B plus 1 plus 10 plus 2A, और यह, आए, तो देखो, A plus B, direct मत लिखके जाना है, पहले तो इसे solve करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों side complex है, देखो, आए, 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 तो यहाँ तो सही है, यह तो पुरा मेरा imaginary part, यह real part, I know this, ठीक है, लेकिन यहाँ दिक्कत वाली बात है, तो A into 2, 2A, A into I, A I, B into 2, 2B, B into I, B I, is equal to B plus 1 plus 10 plus 2A, in bracket I, ठीक है, अब यहाँ ध्यान देना है, मेरी बात पर, यहाँ 2A plus 2B साथ में लेकिया हो, A plus, यह A plus B common देखो, A I और B I में से A plus B common और यहाँ आए, ठीक है, clear, यहाँ है, यहाँ A plus B common और A plus B, एक साथ लिखो और I common निकलो, sorry, मैंने A plus B common बोला गया, I common, ठीक है, और यहाँ B plus 1 plus 10 plus 2A into I, ठीक है, clear, अब देखो, अब यहाँ पर आप चाहो तो इससे direct इसके साथ compare करो, तो भी okay, वरना इसको और solve कर सकते, B इदर अगेरा लागे, लेकिन कोई आपका real part और यह बोलने थे imaginary part हो जाएगा, 2A plus 2B is equal to B plus 1, ठीक है, अब देखो, यह 2A, यह इधर आके, एक minus B, तो 2B में से 1B कहा तो positive B बचेगा, क्योंकि यह बढ़ा है, और यहाँ 1, यह होगे equation 1, ठीक है, अब यह A plus B is equal to, is equal to 10, एक मिन ना, is equal to 10 plus 2A, 10 plus 2A, देखो, A plus B is equal to 10 plus 2A, अब देखो, यह इधर आ गया, तो minus A हो जाएगा, ठीक है, एक काम करती है, उससे उदर लेके जाते है, तो यह A उदर गया, तो minus A, यानि कि A की यह बचा positive, यह plus B उदर जाके minus B, is equal to 10, सही है, ने, is equal to minus 10, क्यों minus 10 आया, ठीक है, क्यों minus 10 आया, यह A plus था, उदर जाके minus, तो क्या है, पॉजिटिव है, यह plus उदर जाके minus B, यह 10 इधर नहीं रह सकता है, यह से उदर आना होगा, जहाँ वेरियावरस नहीं, इस साइड उसे आना होगा, तो 10 इधर, positive था, इधर आके negative, तो आप बोलोगे, इधर का उदर लिखने में ही सम मजगे, ठीक है, equation 1, plus 2, ठीक है, 2A plus B is equal to 1, A minus B is equal to minus 10, VB cancel, 3A is equal to minus 9, 1 minus 10 minus 9, A is equal to minus 9 upon 3, क्या है, minus 3, divide करने, 3 से divide किया, तो आप देखो, A के value minus 3, ठीक है, तो put A is equal to minus 3, put A is equal to minus 3, इन equation, कौन से equation में डाले है, equation, चले equation 1 में डाले है, ठीक है, देखो, तो यहाँ पे, 2 into 3 plus B is equal to 1, ठीक है, क्योंकि यह equation 2A plus B is equal to 1 वाली है, ठीक है, तो यहाँ देखो, B is equal to 1, यह 2, 3 जा 6, तो minus 6, तो B कितना आ गया, minus 5, ओके, यह 1 और यह B, ही, बात खतम, समझे है, बहुत आसान है, क्लियर बात, चलिए, नोट कीजिए, 1, 2 and 3, ऐसी फंडे लगाने होंगे, अलग-अलग, और सॉल्व करते रहना है, questions को, ठीक है, अलग-अलग, फंडे लगा जे रहो, questions solve करते रहो, इसमें, इसमें बहुत questions है, क्योंकि 24 questions है, सब questions पकड़के, मेरे पास 59 slides दिख रही है, मुझे, बतलब 58 questions है, ठीक है, अब देखो, A, B, I is equal to 3A minus B plus 12 है, अब देखो, real part सिर्फ इतना है, तो 3A minus B is equal to 0, क्योंकि इसके बास real party ने, 0 plus हो जाएगा, ठीक है, तो इसके बास real party ने, अतलब 0 plus A, B, I is equal to 3A minus B plus 12 है, ठीक है, यह आगे इसको equation बन देखो, यह हो गया, A, B, I, और यह 12, ठीक है, देखो, I, I, imaginary, तो A, B is equal to 12, तो A की है, B की फेलो बना रो, चलो, B की बना लेते, B is equal to 12 by A, ठीक है, चलो फिर, यहाँ पर लिख जादे है, तो यह equation 2, तो यहाँ देखो, put करो, equation 1 and 2, ठीक है, क्या हो जाएगा, देखो देखो, देहां से, 3A minus B का क्या है, 12 by A is equal to 0, ठीक है, ठीक है, तो ध्यान से देखो, यह cross multiply का क्या हो गया, 3A square, देखो, यह cross multiply 3A square, minus 12 is equal to 0, सही है, अब देखो, 3A square is equal to minus 12 का उदर जाएगे, plus 12, यह 3 upon में, तो A square is equal to 12 by 3, तो यह 4, तो A square is equal to 4, तो अब, अब, अब आप यहाँ root लोगे, तो A is equal to plus minus 2 हो जाएगा, देखो, अब A अब अगर plus minus 2 हो रहा है, तो B भी 2 आएगे, ठीक है, क्योंकि इसमें put करोगे तो देखो, equation, लिखते पहले, for A is equal to plus 2, for A is equal to minus 2, यह से 2 आएगे, ठीक है, तो plus 2 आएगे, तो क्या हैगे, देखो, B is equal to 12 by 2, यहने B 6 हो जाएगा, और B is equal to 12 by minus 2, यहने B is equal to minus 6 हो जाएगा, समझ गया, ठीक है, बहुत ही आसान, अब इससे आप quantity, इससे आप complex number भी बना सकते हो, चाहो तो, ठीक है, पोला था क्या question में, मैं चूट तो नहीं गया, complex number निकालना था क्या, एक बार देख लेता जाएगा question, find A and B जाएगे, complex number नहीं बोला है, ठीक है, तो यह समझ के A B कैसे निकालना है, अलग-अलग तरीकी से निकालना होगा, हर जगा अलग कुछ लग रहा है, ठीक है, चलिए, clear है बगला, अगला question देखते हैं बच्छों देखो, तो यहाँ पे क्या है, A plus IB और यह 3 minus 2 आ उपर, तो यह देखो, A plus IB उतर भेज़ो, ठीक है, और यह 3 minus 2 आ है ना, तो इसको conjugate दरो, 1 upon 3 minus 2 आ है, एंटो 3 plus 2 आ है, अपर अपर 3 plus 2 आ है, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे A plus IB is equal to, यहाँ पे 3 plus 2 आ है है सार, यहाँ देखो, यहाँ पे 3 square plus 2 square, आप सोच रहा होगे सार, यहाँ तो, आप देखो, क्या है तो देखो, A minus IB into A plus IB अगर होता है, तो उसका होता है, बटा A square plus B square, ठीक है, देखा जा तो वैसे क्या होता सोगे, यहाँ पे वैसे तो, अगर आ, A plus B, A minus B तो formula लगा होगे, ठीक है, तो वहाँ तो वैसे होता है, A square minus IB का square, लेकिनि, IB का square है, तो A square minus I square B square है न, तो A square का minus, माइनस माइनस, प्लस, तो A square plus B square अशे होता है, ठीक है, यहाँ पी है पेटा, क्या है, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे A plus IB is equal to 3 plus 2I, यहाँ पे क्या है, 9 plus 4, 13, बिल्कुल, और यहाँ पे D plus 2I, अब आगे, solve करेंगे तो देखो, A plus IB is equal to 3 by 13, 3 by 13, plus 2 by 13I, प्लस 2 by 13I, ठीक है, यहाँ पे यह देखो, 3 by 13 यह हो गया, और B हो गया, 2 by 13, चलो, समझ गया, बहुत दी आसान है, जिध्याद से करना, यहाँ यह पहले उदर लेगे जाना, यह इतर, ठीक है, चलिए नोट कीजिए, आफ तो खिड़म करने हाँ, Напр trophies करने हाँ 20 खंच करने हाँ, बहुत बढ़ा है क्योंकि यह, ठीक है, पहले एग् monumentist, बहुत बागी चोटी, आप अब पुर्थी exercise, लेकिन बढ़ी इंदी, ठीक है, अब देखो, अब देखो A plus IB और यह अब यहां क्या कर सकते सुनो, हाँ डारेक्ट कर दो, हो जाएगा, A into 1 A, A into I, A I, B into 1 IB, IB into I, BI square या I square B, आपको जैसे लिखना है, 2 plus I, यहां डारेक्ट हो रहा है, देखो, यहां A, और यह minus B, यह plus, A plus B in bracket I, ऐसे होगा, आप बोलोगे सर, ऐसे कैसे लिख दिया आपने एकदम से, देखो यह जो I square होता है, यह होता है, minus 1, इसके लिए कैसे लिखते, तो I होता है, under root, minus 1, तो I into I, root root cancel, तो minus 1, ठीक है, square करके देख लो, तो इसलिए minus 1, तो यह minus B इदर लिख दिया, और इसमें से I common निकाल लिया, ठीक है, तो देखो, A minus B is equal to real part, comparing with real part, unreal, यान imaginary part, A plus B is comparing with 1, being compared, यहां 1, ठीक है, तो अब इसे solve करके A भी निकाल सकते है, equation 1 plus 2, equation 1 plus 2, direct B, B cancel, B और B cancel, B, B cancel, 2A is equal to 3, यानि के A is equal to 3 by 2, और B कैसे आज जाएगा, B आपका देखो, क्या हो जाएगा, A plus B is equal to 1, तो A की value डालो, 3 by 2 plus B is equal to 1, therefore B, 1 minus 3 by 2, B is equal to 2 minus 3 minus 1 by 2, बस बिलकुल यह तो calculation का खेले, cross multiply करके, ठीक है, अब मैं sweet C क्यों बता रहा है नहीं, यह आसान है, easy है, ठीक है, basic C हो, तब यह और अच्छे समझें, ठीक है, clear, चलिए, note कीजिए, 1, 2, 3 हो गया, ठीक है, अब देखिए, 18 नमबर, अब यहां से हमें, A और B के साथ साथ, A plus IB के form में भी लिखने, ठीक है, चलिए, तो इसके कितने question है, पहले मैं देख लो, फिर चुरू करता हो, यह बीच में नहीं चोड़ सकता हमें कोई question, हाँ, तो यह, बहुत सारे हैं बच्चा, तो एक काम करते, अब इसे हम अगले lecture में लेते हैं, यहां पर हम रुख जाते हैं अभी, ठीक है, तो हमने यहां अभी question number, question number 3 तक complete कर लिया पूरे, ठीक है, और फिर हम अगला question, अगले lecture में लेते, question number 1 से 3 हमने इस lecture में खतम किये, basics, ठीक है, तो मिलते हैं अगले lecture में पढ़ते रहें, आगे पढ़ते रहें, जय हित, जय भारत